कल नाउम के बारे में बात कर लिये थे इंगलिस गरामर में और आज जो है हम तब प्रोनाउम्स के बारे में और यह जानेंगे कैसे हम амthat कि कउनेink来 करें कि कि कौन नावन है और पर नांज कि अ नाम की बात हम ले कर चुका था कि नां किया है तनामी नम में होड़े किसका नेम है प्लेश का है प्रसंस का है फेलिंग सो ओक है और इतने भी सारे जिनका कोई नाम है वह सारे नाम कहला देग आज पूरी चीजने बात हम लोगों ने कर कर चुगा थो आज बात करने वाले हैं प्रोनाउंस की आता है तो वार्ट्स यूज इन प्लेस आफ नाउंस ऐसे वार्ट्स जो नाम्स की जगह उपयोव में आते हैं जैसे यहीं एक्जाम्पल के तोर पर यहीं समझा जाए, यहां का रहा है राम इज गूद बॉआए, बट राम इज इल, अब यहीं संतिंस, राम जो है एक गूद बॉआए है, यानि अच्छा लड़का है, लेकिन राम इज इल, राम बिमार भी है, अब राम अच्छा राम इज गूद बॉआए, बट, ही इज इल, राम जो है अच्छा लड़का है, लेकिन वह बिमार है, तो यहाँ जो वह आया है, यह किस लिए है, राम के लिए, तो यहीं राम के बदले में हमने क्या लगाया, यहीं ही क्या कहला आया, प्रॉ नूअंस कहला आया, तो ऐसे होड जो नाम्स के बदले यूज किये जाते हैं प्रोनाम्स गल 시 прामное यह बात धुरे फॉर्म यह किए चीख डेयर जा जो आपको दिख यह जो किया है इस से संदूरे से फॉर्सरिया थी पर नसदीख सब्साई पर हुए है ना दोड़ो तरह के नंबर्स होते हैं आप अपनी खुद की बात यदि कोई कर रहा है तो वो फ़र्स पर्सन और पर्स ना singular में subject क्या होता है I होता है वही first person के singular का जो object बनाएंगे उसका object क्या होता है me वही possessive adjective क्या हो जाता है जिस पर कोई अधिकार होता है possessive means होता है अधिकार जिस पर कोई आपका अधिकार है तो जैसे हमने कह दिया it is my marker यह क्या है मेरी मार्कर है इस पर क्या है मेरी अधिकार है मेरा हिकार है तो यह क्या हो जाएगा possessive adjective की बात हो गई माई, तो I का possessive adjective माई, और वही possessive pronoun क्या आता है, माई उसी प्रकार plural में बात करेंगे, जैसे हमने बात किया, खुद की बात करेंगे, यानि एक बैक्ति की बात हो रही है, वहीं पर वो first person की बात हो गई, वहीं हम लोग, वो क्या बनाते हैं, अस बनाते हैं, उसी परकार possessive adjective सोजाते हैं, आवर्स और possessive pronoun सोते हैं आवर्स, यह possessive adjective, possessive pronoun ना भी अभी याद रखे, कोई बात नहीं, लेकिन यह subject और object दो चीज़े याद रखने कि I का जो है, अबजेक्ट मी, वी का object अस यू का यू और फिर यू का जो है, यू यू का second persons जो है जो दुसरे लोगों की बात करते हैं, जैसे हमने कहा, आपका नाम क्या है मैं direct आप से बात कर रहा हूँ, और आपके और हमारे बीच में कोई तीसरा persons नहीं आ रहा है, तो यह second persons का लाए, तो यह singular जो है second person का क्या होता है, यू इसका object भी यू, तो यू जो है always you होता है, ठीक है third person की बात करेंगे third person में singular में आते हैं he, see, it और name भी आ जाते हैं, यदि राम, मोहन, सीटा, गीटा आ जाता है और इसका plural क्या होता है तो इसका plural होते हैं he, see, it इन सारे के जगा यदि plural बनाना होगे क्या बनेंगे, दे अब ये कैसे दे बनेंगे, जैसे हमने कह दिया, यदि मान लिया हमारे सामने में एक राजनाम का लर्गा है, यहाँ पर हम दोनों बात करें और हम दोनों बात करते करते का रहे हैं कि देखो, वो जो बिनायक है ना आजकल बहुत भूंता प्यूट कर रहा था अब ये बिनायक का जो हमने अभी नाम लिया ये कोई third persons की बात हमने किया तो इसी लिए, he, see, it इसमें नेम भी आप लिख सकते हैं तो यदि कोई तिसरे बैक्ती की अब जैसे इसके अलाव हम एक और एजम्पल यदि समझ जाएं कि यदि हम राज हैं यहाँ पर अरबात कर रहे हैं और कोई यहां से एक लर्की गुजर रही है, मालिया हमने उसका नाम मोना है अब हमने क्या अ कर लिख की भाह सुन बर्यार है, और थर्ट परसल के ही से इतने नेम में आरहे हैं तो यह क्या हो जाेंगे similar यदि этот यह नहीं आरहे हैं जैसे हमने गहाँ कि वह लोग थे ना बहुत खुबशूरत थे यह लोग ठे हैं यह सारी जो प्रोसेस आएंगे यह पुलूरल बन जाएंगे तिन का वही He, See, It ने मुंगा इसका He, See, It का जो है अबजेक्ट क्या बनता है? He का अबजेक्ट Him, See का अबजेक्ट Her और It का It होता है यही possessive adjective ही का हीज हो जाता है सी का हर आता है और इत का इस हो जाता है एस लग जाते है वही possessive pronoun में हीज हर्स और इत का possessive pronouns नहीं होते उसी परकार दे का जो है object देम बन जाता है possessive adjective देर बन जाते है और possessive pronouns देर्स हो जाते है अब यह सारी बात हैं हमने कर लिया nouns, pronouns की अब nouns, pronouns की बाते कर लिये हैं अब तीसरी बात है वो है adjectives की तो आज हम adjectives समझेंगे और उसके बाद हम identification समझेंगे की कैसे हम पहचानेंगे कौन सा noun है, pronoun है और adjectives है तो adjectives क्या आता है, words gives extra information of noun और pronoun, ऐसे words जो extra information देते हैं noun और pronoun के बारे में उसे हम क्या कहते है, adjective करते हैं जैसे यदि समझा जाए, example से smart boy, हमने कहा smart boy बहुत सुन्दर लरका है, यहाँ boy क्या है, noun है अब तो समझ में आ जागया होगा न, कि noun क्या है, naming word वह एक लरके का बात कर रहा है, noun होगया और smart जो है, इस लरके के बारे में क्या बता रहा है, extra information बता रहा है, कि लरका कैसा है, smart है उसी प्रकार, यह beautiful girl में, यह girl जो है, क्या है, noun, सही सोच रहे हैं और फिर यह beautiful जो है, इस girl के बारे में, इस noun के बारे में क्या है, extra information, इसलिए यह beautiful क्या हो जाएंगे, यहाँ पर, adjective हो जाएंगे जिस प्रकार, boy में, smart क्या था, adjective, उसी प्रकार, beautiful girl में, beautiful क्या होंगे, adjective, जैसे यहाँ पर आगया, social persons अब यह persons क्या है, noun है, बिल्कुल हम जान तुक्या है, कि अब कोई भी नाम आ जाएंगे, persons आ जाएंगे, place आ जाएंगे, यह सारे noun अब यहाँ persons हो गए, यह noun हो गए, अब इस persons के बारे में, extra information, यह क्या बता रहा है, social, कि वो person कैसा है, social है, समाधिक है, समाधिक प्रिविर्टी से जुदा हुआ हुआ है, वो उस persons की बात हो रहे है, तो यह social क्या हो जाएंगे, adjective हो जाएंगे, अभी तक हमने, तीन चीजो की बात किया है, noun, pronoun, adjective, noun क्या होते थे, जो naming word होते थे, place, things, यह सारी चीज़ का नाम बताते, एक word में कहा जाएंगे, जो name को बताता है, किसी भी things के, दूसरा हमने समझा, pronouns, जो nouns के बदले में योज किया जाता है, और तीसरा adjective, जो nouns और pronouns का बारे में extra information देता है, उसको कहते हैं हम adjective, अब एक practice करनी है, एक practice का culture यहाँ पर दिया गया है, आईए इसको solve करते हैं, और solve करदे का प्रयास भी करेंगे, करा सीता is going school, and see is very cute, अब इसमें आपको यह बतानी है, कौन-कौन से noun है, कौन-कौन सा pronoun है, और कौन adjective है, चलिए, आते हैं यहाँ sentence पर, सीता is going school, सीता is school, जा रड़े है, and, और see is very cute, वह क्या है, बहुत क्यूट है, अब यहाँ पर सीता क्या हो जाएंगे, noun, इज हम जानते हैं, helping verb है, going क्या है, main verb, main verb का, ing form है, school क्या है, यह भी एक noun है, लेकिन जब second noun आते हैं, तो वो क्या बनते हैं, object, यह object भी है, बत यह noun है, कोई लिकट नहीं, end, यह end जो है, यह दो sentence को जोड़ने का काम कर रहा है, conjunctions का काम कर रहा है, फिर, अब यहाँ जो यह C आये, यह C क्या है, ओपर का table दिख रहा होगा, देखिए, यह pronouns की tables दिख रहा हैं, जिसमें first person, second person, third person, तो C जो है, यह किस के बारे में आया है, सीता के बारे में, वह क्या है, सीता जो है, इस school तो जा रही है, लेकिन वह क्या है, भेरी क्यूट है, वह बहुत सुन्दर है, तो C, सीता के बदले में यूज किया गया है, तो यह क्या है, C, pronoun, उसी परकार, यह यहाँ पर क्या हो ज क्यूट जो है यह हब बता रहा है कि वह क्यूट है कौन क्यूट है सिता क्यूट है और जो नावन या प्रोनावन के बारे में एक्स्त्रा इंफरमेशन देता है वो क्या होता है Adjective कुछ समझें नहीं पल ले था अड़े पल ले पड़ेगा आँ ये सी क्या है प्रोनाउंस और ये प्रोनाउंस किसके लिए आया है सीता के लिए तो सीता के लिए सी प्रोनाउंस है अब प्रोनाउंस का एक्स्ट्रा इंफर्मेशन क्यूट है कि वह कैसी है क्यूंट है और जब यह एक्स्ट्रा इंफर्मेशन दिया तो क्या हो गया अब बात आता है कि सर यह भेरी क्या है अब यह भेरी किसका एक्स्ट्रा इंफर्मेशन बता रहा है एद्जेक्टिव का बता रहा है और जो एद्जेक्टिव का एक्स्ट्रा इंफर्म अगले वीडियो में हम चल्चा करेंगे तो यहां पर हमको यह समझ में आगया आशा करता हूं कि बहतर धान से समझने के लिए सही सध्यान देना प्रें अब इतनी सारी चीज़े हो गई पहचानेंगे तो कुछ टर्मिनाली होता है जो एक्टी परसेंट यदि एक्जाम में यदि कोई वाट्स आते हैं और आपको इस सफिक्स के द्वारा देखने को मिल जाएं तो उसमें नाउंस के जगह नाउंस और प्रनाउंस के सफिक्स के जैसा आगे हम बताएंगे इस अब सफिक्स और एक होते हैं प्रिफिक्स जो सब्द के पहले लगते हैं और सब्द के बाद में लगते हैं तो यह यह याद करने होंगे वार्ट कैसे होंगे नांवन होंगे जैसे सन वाले दिखे तो इलुकेंस वाले देखे दिखा हैक्वेलिटी नहाब हैपिनेस सफलनेश वाले देखे चैल रूद इतल्ट वाले देखे इसी तरह से अनेक होतों जाएंगे इजम वाले दिखें हिंदू एजम एंस वाले देखें इंपोर्टेंस एंड एक्सेक्टरा एक्सेक्टरा तो यह थे नाउंस के सब्सक्राइब और आपको कुछ जैदा नहीं इतना कम से कम कर ले लिए और यह कैसे होगा हम कैसे समझेंगे एक कोई सावी इंगलिस का बूप उठाईए पेपर उठाईए उसका मतलब नहीं है और उसमें यह धूंदना एस्टार्ट कर दिये जहां सन है नाउन है जहां इती है वो नाउन होगा जहां नेस आ गया अंति में नाउन होंगे जहां हूद आ गया नाउन होंगे जहां इस हम आ गया नाउन होंगे और जहां एंस आ गया नाउन होंगे और मेरा मानी है यदि ऐसा आपने कर लिया तो हम करते हैं लगभग 80% के 85% आप नाउन को प्रोनाउंस को और एजेक्टिव को पहचाना समझ जाईए अब आते हैं एजेक्टिव को कैसे पहचाने तो जिस परकार नाउन सके सब्सक्राइब देखा उसी परकार एजेक्टिव के भी कुछ सपफिक्ष होते है उस सब्सक्राइब करते हैं तो एजेक्टिव के सब्सक्राइब हैं अल फुल एफ यू एल फुल लेवल यबल आई वी इव आई एंजी और एंटी ओ यूएस से बन जाते हैं देंजरस देखिए सब्जेक्ट यह वर्ट्स के अंती में ओ यूएस आ गया अल से बन गया सोसल सोसल में अल है सफिक्स उसी परकार फुल में व्यूटी फूल में आगे यह बल्ल आ गया इव इसके लिए इसके बाद आये जी में एकसाइटींग उसके बाद एंटी में इंपोर्टेंट में इंपोर्टेंट आईंगर अगुछ इस तरह के जो वर्ट्स आएंगे तो हमको पता चल जाया कि यह एक्जयक्टिव है उसके लिए यह सफिक्स ह रहें एक्जाम में हमको नंबर्स आने चाहिए इसके लिए थोड़ा सब कुछ याद करने परेंगे नौंस का हमने सफिक्स क्या होताया और एद्जेक्टिव का क्या होताया ओ-ई-व, फूल, लेस, एबल, बल, इव, आइनजी, एंड, आसा करता हूं यह विदियो समझ में आया हूं